नमस्कार प्रिय मित्रों, फिर एक बार बहुत बहुत स्वागत है DSR_ZONE में। jo baat nahi karta, जो रूठ गया है, नाराज है, लौट कर आएगा खुद आपके पास मात्र तेरह घंटों में। जी हाँ मित्रों, एक ऐसा उपाय, एक ऐसा टोटका जिसे आप एक बार कर लें, सिर्फ एक बार का ही उपाय है, पाँच मिनट का सरल सा उपाय है। किसी विशेष वस्तु की इसमें आपको आवश्यकता नहीं, बस उस इंसान को सोचकर ये शब्द लिख देना, दौड़ा चला आएगा आपके पास, रह नहीं सकेगा आपके बिना एक पल भी। ऐसा बेचैन हो जाएगा आपके लिए कि आप सोच भी नहीं सकते, कल्पना भी नहीं कर सकते। मित्रों, इस उपाय को आप सप्ताह में किसी भी दिन कर सकते हैं, शनिवार का दिन छोड़कर, यानी सैटरडे के दिन आपने ये उपाय नहीं करना है। सरल सी विधि है, आसान सी विधि है, इसे आप पूरे ध्यानपूर्वक सुने, देखें व समझें। आपको सौ प्रतिशत इस उपाय से लाभ प्राप्त होने वाला है और आपका रिश्ता, आपका संबंध जो कोई भी बिगड़ गया है, किसी से भी, premi_premika, pati_patni, कोई भी हो, आप इस उपाय को करते ही देखेंगे कि वो सुधर गया। पूरे विश्वास, पूरे यकीन के साथ उपाय को करें। जैसा कि बताया, आप शनिवार का दिन छोड़कर किसी भी दिन ये उपाय कर सकते हैं। आपने ये उपाय सुबह के समय करना है। सुबह चार बजे से लेकर ग्यारह बजे के अंतराल आप इस उपाय को कभी भी कर सकते हैं। एक स्थान पर स्नान के पश्चात पूर्ण निवृत्त हो जाएं, स्नान कर लें, हाथ मुंह पैर अच्छे से धो लें और उसके बाद आप बैठ जाएं किसी साफ आसन या कपड़े पर। जब आप बैठेंगे तो अपनी बैठने की दिशा आप रखेंगे पूर्व की, यानी ईस्ट की ओर मुख करके आपने बैठना है। बैठते समय आपने एक हरे या लाल रंग का पेन, स्केच पेन या मार्कर अपने पास रखना है। साथ में आपने थोड़ा सा पानी किसी कटोरी में ले लें, वो रखना है। सामने की ओर पानी को रखें। जब आप बैठ गए, आपने सबसे पहले दोनों हाथों को जोड़कर उस व्यक्ति को जिसके लिए भी आप ये उपाय कर रहे हैं, चाहे वो पुरुष है स्त्री है, उसे स्मरण करना है, उसे ध्यान करना है। पाँच सेकंड, दस सेकंड, पंद्रह सेकंड। उसके बाद आपने क्या करना है, जो आपके पास स्केच पेन, पेन जो भी आपने लिया है, उससे आपने अपने उल्टे हाथ की जो आपकी मध्यमा उंगली है, जो मिडिल फिंगर है, उसके बीचों बीच जैसा वीडियो में दिखाया गया है, उसमें आपने शब्द लिखना है प्रे। इसके बाद लिखने वाली वस्तु को एक तरफ रख देंगे। मित्रों, विशेष तौर पर ध्यान रखें, परमानेंट मार्कर ना लें।
अब आपने क्या करना है, जो लिखा हुआ है उस जगह पर अपने सीधे हाथ की जो आपकी मध्यमा उंगली है, मिडिल फिंगर है, उसे आप पानी में डुबोएंगे जो सामने कटोरी रखी है, और हल्का सा पानी उस लिखे हुए पर लगा देंगे, छुला देंगे। और उसके बाद अपनी मुट्ठी बंद करके उल्टे हाथ की आपने क्या करना है, उस व्यक्ति को ध्यान करते हुए एक मंत्र उच्चारित करना है। ओम त्रि प्र अमुक वश्य वश्य स्वाहा। अमुक के स्थान पर उस व्यक्ति का नाम लेंगे और इस मंत्र को आप सात बार बोलेंगे। सात बार आपने ये मंत्र उच्चारित करना है। उसके बाद आपने कुछ करना नहीं, उस स्थान से खड़े हो जाएं और खड़े होने के बाद तीन बार उसी स्थान पर खड़े खड़े घूम जाएं। उसके बाद आप ये कटोरी उठाएं, इस कटोरी को किसी साफ स्थान पर इसके पानी को आप गिरा दें, बहा दें। आराम से बहन, फेंके नहीं, घर से बाहर आपने बहाना है, कहीं भी साफ स्थान। उसके बाद घर के भीतर आए, कटोरी को धो दें। लिखे हुए को आप ऐसा ही रहने देंगे। अपने आप जब आपका हाथ धुलेगा, ये अपने आप धुलता रहेगा, साफ होता रहेगा। जैसे जैसे ये मिटता जाएगा, सामने वाले पर इसका असर, इसका प्रभाव होता रहेगा। मित्रों, आशा करते हैं उपाय आपको ठीक प्रकार से समझ में आ गया होगा। अब दें आज्ञा, फिर मुलाकात होगी अगली वीडियो में एक ऐसे ही बहुत ही शक्तिशाली उपाय के साथ। अपना ख्याल रखें, खुश रहें। नमस्कार।